दाम नाम किसान भाई हो स्वागत है चैनल और्गेनिक फार्मर में मैं हूँ आपका किसान दोस्त नितिन काजला और धान का मुसम चला धान की हमारी पिछली तीन चार वीडियो आई हैं आप लोगों ना बहुत प्यार दिया उन्हें और बहुत अच्छे सुझाव और सवाल आए हैं तो एक वीडियो पर तो मैंने सवाल भी जवाब देने का प्रयास किया था आप लोगों ने देखी होगी वीडियो आज की जो वीडियो का मुख्य उद्देश से हैं मुझे कई सारे सातियों के प्रशन आए कि आप जो 1692 की चर्चा कर रहे हो अपनी वीडियो में यह हमने तो सुनानी इस बीज का नाम आप कहां से लेके आए और कैसा यह बीज है लंबी वेराइटी है या कम समय की वेराइटी है इस तरह की कई सारे प्रशन आए तो आज की जो वीडियो है इसी पर रहने वाली है कि पूसा बास्मती 1692 किस तरह की किस्म है और क्या मैं इ चैविक खेती करता हूं और किसी तरह का कोई केमिकल फर्टिलाइजर पैस्टिसाइड कुछ भी नी डालता हूं उसके बावजूद इतना अच्छा यह खेत आपको मैं दिखाऊं क्या शांदार इसका कलर है बहतरीन इसकी ट्रिलरिंग आरी है आज हम 20 दिन का यह धान है ल प्रिलीज किया है पंदरे जीरो नो जैसे कि आप जानते हो के लगबग 1520 दिन की वराइटी है सीड टू सीड तो पिछानवे दिन अठानवे दिन में पकती है और 25 दिन के करीब की किसान साती जो है पोद लगाते हैं तो यह वराइटी भी 115 दिन की है सीड टू सीड पंदर काबले इसकी टिल्रिंग मुझे जादा बहतर लगी जैविक खेती में भी यह देखो कितने शांदार शांदार कलंप इसमें बने हुए हैं तो जबकि मैं इसमें किसी भी तरह का मैंने कोई केमिकल फर्टिलाइजर कोई पेस्टिसाइड कोई ग्रोथ प्रोमोटर कोई टिल तक चार क्यारी हैं इसमें बहुत शांदार तो चलिए इस वराइटी के अब करेक्टर की बात करते हैं यह लगबग 110 से 115 दिन में पकेगी बहुत बढ़िया ट्रिल्रिंग इसकी दिखाई दे रही है और प्रोडक्शन में तो इसका जो कागजी रिकोर्ड था वो बहुत श साथ ही साथ भारत के अन्यत जगें पर भी इसकी उपर बहुत बढ़िया इसमें मिली है वैग्यानी को अब यह किसानों को मिली है मुझे भी इसका हम दो किसान थे तो चार किलो बीज मिल गया था दो दो किलो बीज पूसा मेले में मिला था इस साल जो मेला हुआ था तो वह गए सोज उट्टी करीब तो उनके भी यहां उन्होंने एक दो बिगा में इसको लगाया होगा उत्पादन बहुत जबर्दस्त आएगा जहां पंद्रे जीरो नो का उत्पादन लगबग 55 गुंटल के करीब आता है उसत इसका उसत 60 से उपर जाएगा और अच्छी कंडिशन में मैंने आपको बताया इन्हें 75 गुंटल प्रती हेक्टेर तक का उत्पादन दिया है रोग जैसे मैं देखता था पंद्रे जीरो नो में इस समय थक इतने टिलर्स तक पत्ता लपेट की कोई जगे जगे दिखने लग जाती थी चुकि हमने इस बार धेचा भी लगा रख किसान जो पंद्रे जीरो नो की बुआई करते हैं और सभी के खेतों में जो है जंडा रोग जिसे बाकैनी रोग कहते हैं उसकी यहां पे खूब भरमार है पूरे जंगल में लेकिन इस प्लोट में आप देख रहे हो कहीं पर भी एक भी कोई पोधा नहीं है बाकैनी रोग क में लेकिन जो पहला मेरा प्रयास है इसमें बहुत बढ़िया रिजल्ट मुझे इसका नजर आया है प्रोडक्शन इसकी अप है और कीटों से सुरक्षा में मुझे यह बहुत अच्छी चल रही है तो मुझे यह है कि जादा टिल्रिंग जितनी जल्दी आ जाए धान में उ तो या तो हरे दाने रह जाते हैं या वह दाने सूख जाया करते हैं तो जब टिलर जल्दी आ जाएंगे हमारे हमने मैडी भी मार दी इसी वज़े से अभी तो बढ़िया इसका मुझे रिजल्ट नजर आने वाला है बहुत सुंदर क्लंप हैं यह देखे कितने अच्छे क् सकता कितने शांदार इसमें किलंप बहुत बढ़िया मुझे लग रहा है तो किसान भाई यो इस साल तो जिन साथियों को मिल गया था बहुत अच्छी बात है और मैं आदा मिनिट आपका उस पर भी लूगा कि आप जैसे हमारा है बीज की दिया उसका विश्वास बिल्कुल मत करना कोई गारंटी नहीं है अगर यूनिवर्स्टी से बीज लाए हैं जैसे हम दो किलो बीज ले आयते दो दो किलो तो अपना बीज बनाओ और उस बीज को जादर से जादर किसानों को बाटो थाकि बीज कंपनियों से कुछ मुक्ति मि कोई भी पोधा इससे अलग लगे इससे अगर अलग लग रहा है तो उसे तुरंत आप उखाड़ दो किसी भी तरह की मिक्सिंग इसमें आप लोग मत करना उत्पादन बहुत जबर्दस्त देगा और रोगों से भी बहुत बढ़िया चल रहा है बिना रोग है निरोगा है अभी तक तो साथी साथ कम समय की किसम है 1509 की तरह ही और चावल ठोटने की समस्या आती है वो डावां है यह संतुष्ठ होंगे बढ़िया उत्पादन कम रोग अच्छा चावल नहीं टूटेगा जलदी पकेगी ताकि आप दूसरी फसल अगेती ले पाओगे जो लोग आलू की खेती करते हैं या गन्नेक खेती करते हैं दान के बाद तो वो उनका इसमें ठार्गेट भी पूरा हो रहा है और बहतरीन यह खेच चल रहा है तो भाई अगर इस वेराइटी से संबंदित आपके कोई भी प्रेश्ण हो तो आप कमेंट में के भेज सकते हो कोई सुजाओ हो मुझे वह आप दे सकते हो और जो साथी इसका बीज चाहते हैं पूसा बासमती 1692 का बीज चाहते हैं वे मुझे वाटसेप पर मैसेज कर सकते हैं जो बीज वागेरा गुडू अगेरा लेने के लिए जो मेरा नंबर है वह 8723-5533 मैंने स्क्रीन पर डाल दिया है आप उस पर मुझे संपर कर सकते केवल वाटसेप पर संपर करें और अपना भीज आप बुक कर सकते हैं तेजी से इसकी बुकिंग हो रही है अच्छे रिजल्ट इसके अब तक के आए हैं तो साथियो किसान इसका लाब ले पाएं जल्दी जुड़ता हूं अगली एक और वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद